Review का इंतजार कर रहे थे, आ गया मैं। फाइनली इतने ज्यादा इंतजार के बाद आ गई है बॉलीवुड की मेगा बजट फिल्म Brahmastra. मैं गया था सुबह आठ बजे का शो एंड भाई साहब झूठ कह रहे वो लोग जो ये बोल रहे हैं कि फेक बुकिंग्स हो रही है। सुबह आठ बजे का शो जिसमें मैं गया था ऑलमोस्ट हाउसफुल था, पार्किंग में गाड़ियां रखने के लिए तक जगह नहीं थी। मतलब साफ है भाई, बॉयकॉट का इस फिल्म पर असर होते हुए नहीं दिख रहा है। और देखो एक बात मैं पहले ही आपको क्लियर कर दूं, मूवी कितनी भी अच्छी या बुरी हो, जो ऑलरेडी निगेटिव माइंड बनाकर रखे हुए है वो इसमें कमियां ही निकालेंगे, और जो ऑलरेडी पॉजिटिव मूड में है वो भर भर के बस तारीफ ही करेंगे। बट अपन ऐसा नहीं करेगा, जो जैसा है वैसा ही बताएगा। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं बिना किसी स्पॉइलर के। तो वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो फिल्म ऑलमोस्ट पौने तीन घंटे की है, जिसमें Shiva नाम का कैरेक्टर मेन है, Ranbir Kapoor वाला, जिसके पास पावर्स है बट उसे पहले पता ही नहीं होता। धीरे धीरे ही got to know about the powers and वो कैसे उस पावर्स का इस्तेमाल करता है, कैसे बाकी Brahmastra के रक्षकों से मिलता है, उनकी कम्युनिटी कितनी बड़ी है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। अब देखो जैसे कि हमें ट्रेलर से ही पता चल चुका था कि इसमें वीएफएक्स का भरपूर इस्तेमाल हुआ है, तो हाँ हर दूसरे तीसरे सीन में आपको तगड़ा वीएफएक्स देखने को मिलता है। Fight sequences are damn good, मतलब इतने सालों की मेहनत दिखाई पड़ती है। अब इस फिल्म में भर भर के बड़े बड़े एक्टर्स हैं, Nagarjuna, Amitabh Bachchan, Ranbir Kapoor, Alia Bhat, मौनी रॉय और Cameo के बारे में तो आपको पता ही होगा, मुझे स्पेसिफिकली बोलने की जरूरत नहीं है। हम्म? ओके, बट जो भी Cameo है उसमें और जो भी मैंने प्रेडिक्ट किया था, अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो Brahmastra स्टोरी प्रेडिक्शन का, तो वो 70-80% सही निकला। हालांकि पहले 10 मिनट में ही आपको Cameo दिख जाएगा और वो अच्छा खासा सीन है, ऑलमोस्ट 10-12 मिनट का। कुछ लोग थिएटर के अंदर काफी लेट आए तो उनका वो मेन सीन मिस हो गया। आप लेट मत हो जाना, नहीं तो Cameo ही मिस हो जाएगा। इसका फर्स्ट हाफ काफी फास्ट पेस्ड है, जिसमें लव स्टोरी भी चलती रहती है और साथ में कुछ एक्शन सीक्वेंसेस भी। और इसके फर्स्ट हाफ में बस एक गलती है यार, लड़की इतने जल्दी कैसे पट जाती है? एक दो बार देखा, नजरें मिली और हो गया। ना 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 भाई साहब, ऐसा नहीं होता, ऐसे कैसे? बट ठीक है, अब क्योंकि ये एक बॉलीवुड फिल्म है तो प्यार तो दिखेगा ही। और अयान मुखर्जी ने पहले ही बता दिया था कि ये एक लव स्टोरी है, तो उसी माइंडसेट से आपको ये मूवी देखने जाना होगा। देखो Superhero जॉनर में इंडिया में क्रिश के अलावा अब तक दूसरी कोई मूवी अच्छे से नहीं चल पाई। भावेश जोशी चलनी चाहिए थी बट नहीं चली। मिन्नल मुरली Superhero में एक अच्छा ऑप्शन सामने आई थी, बट बहुत से लोगों ने अभी भी वो मूवी नहीं देखी है। और अब जो ये मूवी आई है और जो कुछ भी मैंने इस मूवी में देखा है, रियली होपिंग कि ये मूवी Superhero जॉनर को बहुत आगे लेकर जाने वाली है, स्पेशली इंडियन सिनेमा में। हालांकि इसका सेकंड हाफ काफी खींचा हुआ महसूस होता है, स्पेशली रणबीर के पावर्स पता लगने वाला और उसके ट्रेनिंग का। मौनी रॉय का रोल स्ट्रॉन्ग तो है बट वो उतना भी दमदार फील नहीं होता। और क्लाइमैक्स तो लाइक क्या हो रहा था वो सब? क्लाइमैक्स भाई इससे भी अच्छा होना चाहिए था। इतने सारे सुपर पावर्स वाले लोग हैं आपके पास, बट I think कि उनका प्रॉपर इस्तेमाल ही नहीं हुआ। क्लाइमैक्स के ठीक पहले जो फाइट सीक्वेंस है वो बहुत ठंडा था, गूज बम्प्स वाले बस एक दो ही सीन है इसमें। बट फिर भी ओवरऑल अगर देखा जाए इसके वीएफएक्स, इस फिल्म की थॉट प्रोसेस बॉलीवुड के Superhero जॉनर के लिए बहुत अच्छी है। और हाँ, लास्ट में इसके सेकंड पार्ट का नाम भी रिवील किया जाता है, जो मैं नहीं बता सकता क्योंकि वो एक स्पॉइलर है। और I am damn sure ये फिल्म दर्शकों को थिएटर तक जरूर खींच कर लाएंगी। फिल्म के सेकंड हाफ में एक छोटा सा लिप किस है जो शायद ट्रेलर में भी दिखाया है। बाकी इसके अलावा ये टोटली फैमिली फ्रेंडली मूवी है। ओवरऑल मूवी को ध्यान में रखते हुए Yogi Bolta Hai कि मूवी की कहानी थोड़ी और मजबूत और शॉर्ट होती तो ये और भी कमाल कर सकती थी। मैं दूंगा इस मूवी को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।